आपको चौंका देने वाली खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के थाना क्षेत्र सिरसिया से आई है, जहां पर एक घर के आंगन में ही घर वालों ने एक लाश को दफना रखा था। जब इसकी जानकारी पुलिस व प्रशासन को हुई तो जिला अधिकारी के आदेश पर उप जिलाधिकारी की मौजूदगी में पुलिस ने कब्र खुदवाकर शव को बाहर निकाला और पोस्टमार्टम के लिए भेजकर कार्रवाई शुरू कर दी। पूरा मामला सिरसिया थाना क्षेत्र के बड़का धर्मंतापुर गांव से है, जहां पर सनसनीखेज मामला सामने आया है। आपको बता दें, संदिग्ध हालात में घर के अंदर एक लड़की की मौत के बाद घर वालों ने चोरी छुप के उसको कब्र में दफना दिया था। जब जिसकी जानकारी गांव वालों को लगी तो एक व्यक्ति ने इसकी सूचना पुलिस को दी, जिसके बाद पुलिस ने जिला अधिकारी से शव खुदवाए जाने की परमिशन प्राप्त करने के बाद उप जिलाधिकारी आशुतोष कुमार की मौजूदगी में शव को कब्र से निकलवाकर पंचायतनामा करके पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं रमेश पुत्र उदय कुमार के खिलाफ धारा 306 201 अभियोग पंजीकृत किया गया है। दरअसल मामला लगभग पंद्रह दिनों से ऊपर का है। जब थाने के पुलिसकर्मी मौके पर छानबीन करने गए तो उनके सामने हैरान करने वाला मामला सामने आया। यहाँ पता चला परिवार वालों ने रात को चोरी चुपके लड़की की लाश को कब्र में घर के आंगन में ही दफना दिया। इसकी जानकारी मिलते ही पुलिस ने घर पर जाकर उसके भाई रमेश से पूछताछ की, जिस पर मृतक भाई के मृतक लड़की के भाई रमेश ने पूरी बात पुलिस को बताई। घटना के बारे में पुलिस का कहना है कि पीएम रिपोर्ट आने के बाद ही मालूम चल पाएगा कि ये मामला हत्या है या आत्महत्या। हालांकि यहां पर पहुंचे उप जिलाधिकारी आशुतोष, थाना प्रभारी पंकज कुमार, उप निरीक्षक पृथ्वी यादव, आरक्षी नीलेश यादव के साथ फॉरेंसिक टीम भी मौके पर पहुंची और शव को कब्र से खुदवा कर बाहर निकलवाया गया तथा उसका पंचनामा भरते हुए पीएम के लिए भेज दिया। जब इसकी जानकारी गांव वालों को हुई, आसपास के लोगों को हुई तो मौके पर हजारों की तादाद में लोगों का जमावड़ा लग गया। श्रावस्ती जनपद के सिरसिया इलाके के बड़का धर्मंतापुर गांव की ये तस्वीरें हैं, जहां पर यह हैरान कर देने वाली तस्वीरें सामने आई हैं। एक व्यक्ति के आंगन में ही एक व्यक्ति की लाश को दफनाया गया था। वो कोई और नहीं, घर वालों की ही लड़की बेटी थी। ऐसे में एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा होता है, क्या मानवता इतनी मर गई है? लोगों का डर बिल्कुल खत्म हो गया है, लोग बेखौफ हो गए हैं। घर के अंदर ही लड़की की लाश दफना देने का श्रावस्ती के सिरसिया इलाके से यह मामला सामने आया, जहां पर लोगों का जमावड़ा लगा रहा। हालांकि पुलिस मामले की जांच पड़ताल और कार्रवाई में जुट गई है। देखना यह होगा कि इस पर आगे क्या कार्रवाई होती है।